कि सब्सक्राइब करने वाले हैं गड़ित के महत्मूर प्रकृति के बारे में गड़ित के अधानाओं के बारे में और उनसे लेटर कुछ महत्मूर बिंदों के बारे में हम लोगों जिससे हम लोग पैसिक को भी थी क्लास के समझ जान चुके हैं NEW और फिली करते हैं यहां पर पर आघाली के बारे में ऴॉण गालियू का कहना है कि गडित वह भासा है जिसमें परमेस्वर्ण ने संपूर जगत या ग्रहांठ को लिख दिया है अपनों सब्दों में इस प्रकार सेड़ित को सभीक है कहना है एक Обिव समपूर बरshield की संरचना तो गडित के संदर चनल में डिखा गया है ऐसा मत्स की सब्सक्रिख कहें तो अगला jotika कि उनकर तो बारे हम थोडा इसको करने तो लाक का कहना है लाक ने कहा है कि गडित वह मार्ग है जिसके द्वारा बच्चों के मन या मस्तिष में वर्क करने की आदत अस्थापित होती है गडित वह मार्ग है जिसके द्वारा बच्चों के मन या मस्तिष में वर्क करने की आदत अस्थापित की जा सकती है कहने का इतात पर यह है फ्रिंट गडित के द्वारा हम क्या कर सकते हैं बच्चों के मस्तिस में किसी भी काम को करने की रुची को जो है पैदा कर सकते हैं अथार्थ हम बच्चों को कार के प्रती समर्पित और उनके अंदर जो है कार के प्रती जो है कार के प्रती जो मतलब कह स प्रकार से तताश्टता होती है वह उनके अंदर हम लोग पैदा कर सकते हैं कि मतलब गड़ित के माधिन थे हम बच्चों की मन को इस प्रकार से जो है उनके उनको जो है जो भी होमवर्क वगरा दिया जाए वह उसको खुछते करनी के लिए जो है प्रिजित हो जाएं और अप अपना काम बिना किसी बिना किसी अन्य विक्ति के सुजाए या कहें कि अलावा अपना काम करनी की प्रिवित्ती का विकास किया जा सकता है बच्चा अपनी काम को समझे ने लगे उसमें रुची ने लगे इस प्रकार की भाव पैदा करने की बात करते हैं लाक महुद्ध मोस्ट इंपोर्टन परिभासा अप्रिभासा को समझेगा आसानी होगी आपको सारी परिभासा क्यों कि एक से अधिक साइकलोजिस्ट ने मनव देखता है तो हम लग की तरफ रुख कर सकते हैं और ऐस्त्वरी बात होती है जहां इस्वरी बात होती है मतलब इस्वरी यह प्रतिव्य गाराकी जीसे बात होती है तो घ्रए परिवास को याद कर सकती है और हमारे लिए इग्या में नहीं होगा अगली परिवासा की तरफ बढ़ेंगे अगली परिवासा मार्सल महुद्य दोारा है तो मार्शल महोदे कंसार गड़ित ऐसी अमूर्थ विवस्था का अध्यान है जो किसी अमूर्थ तत्तों से मिलकर बना है इन तत्तों को मूर्थ रूप में परिभासित किया जा सकता है इंपॉर्टन परिभासा है फ्रेंड समझेगा मेरे साथ गड़ित ऐसी अमूर्थ विवस्था का अध्यान है मतलब क्या है कि जैसे हम बच्चों को क्या है पहले एक अमूर्त वारे मतलब जैसे क्या है गड़ित के संक्रियाओं के बारे में पहले अमूर्त विवस्था के बारे मतलब इन अमूर्त विवस्था के बारे मतलब इन अमूर्त तत्तों को मिलाकर इसको मूर्त विवस्था के बारे मतलब क्या है जैसे हम बच्चों को पहल हैं और उनको जो है उस्ट के उस से टॉपिक से जोड़ते हैं। तब्स ने कि पाष्चा जाividad करते हैं हम उस अमुर्स उधानों का सिहा लेकर उस स्थाउड को मुर्द देते हैं अथार बोर्ट पर तामपर Пर उसका झामपर उसको कभी के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं उसको मुर्थ रूप में उनको परिभासित कर सकते हैं उसके लिख कर वकायदा अच्छे से डिफान करके समझा करके ठीक है फ्रेंट तो यह हुई परिभासा मार्शलम होदे की एक बार पुनना दोरा आएगा मेरे साथ गड़ित एक ऐस किसी अमूर्थ ब्रवस्था का अध्यान है जो किसी तक्तों से जो किसी अमूर्थ तक्तों से मिलकर बना होता है इन तक्तों को मूर्थ रूप में परिभासित यह जा सकता है ठीक है आगे बढ़ेंगे फ्रेंड यह तoth Constant पारिजियों करेंगे उसके बाद हम गए टापिक है जिसमें परमिश्वर ने संपूर जगत या ब्रह्मान को लिखे दिया है पहली परिवासा गैलेरियों की इन पर टॉकिंग है ठीक है की पॉइंट हमारा क्या है संपूर जगत भी बना सकते हैं परमिश्वर भी बना सकते हैं इनके मादर ते इन परिवासा की पहचानम कर सक है नेक्श लाक की परिवासा लाक का कहना है गडितुवा मार गहें जिसके तवारा बच्चों के मन या मस्तिश में वर्क करने की आदत को अस्थापित है आदत थिक है या मन्य मस्तिक दो की पॉइंट इसमें बन सकते हैं इनको जो है हम लोग की पॉइंट बनाकर जो इन परिफासाओं को याद कर तकते हैं नेक्स्ट मारसल महदा की तरफ अगर बढ़ेंगे तो मारसल महदा ने कहा है तो गड़ित एक ऐसे अमुर्थ वे उस्था आखके में वास्तों में गड़ी सिंच्छण की आवसकता है किया है कि इस पूरती के जबता है इसी कि संदर्वमें एक एक करके इनके आसकता है उसके बारे में देखते हैं चलिए तो बिज्ञान बिस्व में बहुत तेजी से अपने पैर पसार रहा है इस बैज्ञानिक योग को तेज करने के लिए गड़ित की बहुत पूर्भूम का है यहां आप सभी को पता है कि आज टेकनलोजी तकनीकी क्या है अपने अपने उच्चे अस्तर पर अस्थापित है मतलब क्या है आज तकनीकी का योग है बहुत तेजी से वैज्ञानिक कारे हो रहे हैं बहुत तेजी से वैज्ञानिक अविश्कार हो रहे हैं लोग जीवन को सरल और सुलब बनाने के लिए तकन गडेत की एक महत्पुर्वूं क्यों पहुते हैं कि बिना कोई भी सम्मदल्द कार्य कोई पीया सकता यह सालता से नहीं किया जा सकता है इसलिए फ्रेंड की अश्बत्र में आद जितने भी तक्ने स्थाइसा आवशक्ता को दिखाता है आगे बात करेंगे विभिन खोजो के दोरान जतिल गड़ना आपने देखा होते हैं जब किसी महत्पूड को कि लिए वह लोग जो है रिसर्च करते हैं उनके बारे में जो है अध्यन करते हैं तो आपने देखा होगा जब वह या मापन संबंदीत ऑमिए करते हैं कि कासब्स क्रियाएं होती है या गरती जो भी हस्ते ब Speaking होता है जब जो कल्कुलेशन होता है या याक्र आएं के माद्यमति है कि अ唉 होती है क्षेप की उपयोगता को देखा जा सकता है समझा जा सकता है और इसकी आवसकता बिल्कुल पानी की तरह साफ हमको दिखाई देती है कि कोई भी जेटिल बैग्यानिक रखार हो रहा है तो कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में गड़ित की उपयोगता वहाँ पर निश्ची तोर से परियाय को समझेंगे तो यह जो कांसेट आपका एजयली कि परियाय का मतलब होता है कि एक दूसरे के संपूरग एक दूसरे के संपूरग मतलब अगर यह नहीं है तो भी कारी नहीं हो सकता है मतलब एक समान अर्थ वाले देने वाले एक समान एक साथ साथ होने वाले मतलब जो कह सकते हैं कि साथ साथ होने वाले विकास यह दूनों एक दूसरे से अंता संबन्दित है मतलब क्या होगा कि वैग्यानिक प्रगती का आधार गरती-प्रगती है इस लिए एक दूसरे के ये पूरक और पर्याय बन गए है तो इतनी महतपूर्ड आप सकता है थी जिसके बारे मैं लोडिसित किया है एक बार पुना इसको थोड़ा सा रिवीजिन कर लेते हैं उसके बार आगे हम लोग पढ़ेंगे लिए टॉपी के बारे में तो पहली आए सकता हमने पढ़ा फ्रेंड की बिश्व में तीसे बढ़ेंगे बढ़ेंगे। अगले टापिक के तरह बढ़ेंगे अगला कांसे टोन पढ़ेंगे। गडित अजियम की अवस्थाएं के बारे में जो डिसकस करेंगे चलिए तो गडित अजियम की अवस्थाएं क्या करते हैं या जन्म से लेकर इस और अवस्था तक गडित से समय अलग मानसिक परिवर्तन देखने को मिलता है जो जन्म से किसा अवस्था तक छ्षय अवस्थाओं के ऐसी लब भारत है गड़ित समझने के लिए गुजरना पड़ता है उन अवस्थाओं को 6 महत्पूर कटिगरी में जो है डिवाइड किया गया है उसके बारे में जो हैं हम लोग डिसकस करने वाले हैं पहला है आरंभीक अवस्था जिसका नाम है आरंभीक अवस्था पहले अवस्था यह इमर्जेंट फेज दूसरी है पहले है आरंभीक अवस्था इसेas fate दूसरा है मिलान अवस्था जिसे करते हैं मैचिंग फेज तीसरा है पायुमाड आत्मक अवस्था जिसे करते हैं क्वांटी क्वांटिटी फाइंग क्वांटिटी फाइंग फेज और तिसरा होता है विभाजन आत्मक अवस्था जिसे बोलते हैं ब्लेंटर ट्रॉम्हां को सच्वार्टिडाएंग रेसिंग विर्ण खेंग भीकी थे मिलान धे कि भृप्षwsन आत्मक अवस्था praten से करें ऑरम भीक अबस्था मिलाण अवस्था वेस्था परिमान आत्मक अवस्था qualifying phase, विभाजन आत्मक अवस्था participating phase, और गुणन खंडी अवस्था factoring phase, आत्मक अवस्था मतलब operational phase, तो ये थी छो बिंदू जिनकी बारे में हमको aspect में चर्चा करनी है, तो ये एक एक करके इन बिंदू के बारे में चर्चा करते हैं, इन महत्पु अरभिक अवस्था आवस्था कि बद्स का है के जन्व आउस्था कि इसकी साहतने हैं, इस ग depend में कैसे गड़ित आवस्था कि आफिव्था होता है, खथा कि आचप को बच्चा वस्तु को देखकर बता सकता है कि कौन सी वस्तु बड़ी है कौन सी वस्तु चोटी है मतलब फिंड इस अब यह सामने दो फल रखे जाते हैं एक आम का फल रखा तो बच्चा इसमें बता सकता है कि अनानास का फल बढ़ा है और आम का फल चोटा है इस परकार के पस्टरवर दे सकता है इतनी उसकी जो है बहुत दिक चमता इस अवस्ता में विक्सित हो जाती है यह तो बात हो गई इमर्जेंट फेज की यह आरमी का वस्ता की आगे बढ़ेंगे दूसरी अवस्ता के बारे में दूसरी अवस्ता है जिसकी आश्रीमा है तीन से पांच वर्स इस अवस्ता में बच्चों को दो संख्षाओं के नंबर या गिंती को बोल तकने लगता है किसी भी बड़ी समूं क इसे बारे इतनी इसका एक संख्षाओं के नंबर या गिंती को बोल सकने होता है ुनकी पढ़ सकता है उनकी वारे मोजा है वह उसको दोसरीक लेगा 13 को पढ़ सकता है कि 13 है एक दाहाई ती निकाई इनके बारे में जो पढ़ सकता है बता सकता है साथी साथ बड़े समुहों की चीजों को मतलब क्या है जिसमी का है मतलब लबब क्या है कि 3 या 4 से ज्यादा मतलब एक ऐसा समुहों जिसमी का है साथी है मुलत यह इमर्जेन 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 इसकी निख हो गई थी आसानी से बता सकता है यह इस ऑन यह संहान उसके माइंड में पहले से घ्यापता है आगे करेंगे अगली अवस्ता के बारे में इस आउस्था में बच्चा भिन भिन तरीकों से संख्या को बेख्ट कर सकता है जैसे 7 को 4 प्लस 3 या 7 को 5 प्लस 2 के माद्यमति वह बेक्त कर सकता है मतलब वह यह अंतर को समझ जाता है कि 4 और 3 जोडने पर भी 7 आता है और 5 और 2 भी जोडने पर 7 आता है मतलब यह जो संख्वाओं में परिवर्चन होते हैं इन संख्याओं में परिवर्चन को समझ जाता है, मतलब वो जोड की संक्रिया को पूरी तरीके से समझ जाता है कि अंक को जोडने पर समानमान प्राप्त हो सकते हैं, अलग-अलग अंकों को जोडने पर समानमान प्राप्त होते हैं, इस प्रकार के विभिन अंतरों को जुवि इसके बाद विभाजन आत्मा को वस्था का इस सवस्था में बच्चा दो संख्षाओं का अस्थानिमान पर विभाजन कर देता है और दो या तीन संख्षाओं के नंबर तक जो है जिसको 245 वस्थानी से पढ़ता है इसमीं इकाई के अस्थान पर यह बता लेगा अस्थान पर और चार डाही के अस्थान पर है बात करेंगे अगली गुड़न खंडी अवस्था के बारे में जी हां गुड़न खंडी अवस्था क्या होती है इस अवस्था में बच्चा एक दरजन में कितनी वस्था होती है या एक बालक के पर चार पेंसिल है तो आड़ बालक पर कितनी पेंसिल होगी इस प्रकार के बोध आधारित मतलब बोध आधारित प्रस्था के जो वह उत्तर हुआ देने लगता है अथार उसकी जो मान्सिक छमता है इस हद तक विक्सित हो जाती है कि अब वह क्या है कि साधारण बोध परक प्रसनों के भी उत्तर आसानी सेवर दे लेता है तो आशे दो या तीन चार या पान दरजन की बात करे तो आसानी सिवर बारा कगड़ा करके नेज संख्या को समझ लिया तो हम चाहे एक या दिया या दो या तीन चार या दर्जन कितनी भी दर्जन वस्तुवीं रख दें और उसकी नियत संख्या पूछी तो आसानी सिवा बाड़ा का बुड़ा करके उनकी संख्या को हमें क्लियर पता सकते क्यों यह हैं उसके संग्यान में अब जा चुका है कि एक दर्जन में 12 वस्तुवीं होती हैं साथी साथ वह बोध आधारी प्रसने उनकी उत्तर भी वह मौकिक रूप से देने लगता है जैसे यह हम उसके कहें कि एक बाले के पास चार पेंसिल है तो ऐसे ही आट बाले के पास कितनी पेंसिल होगी तो आसानी सिवा बता सकता है यह आरचुग 32 मत्दम उनके पास कितनी पेंसिल होगी 32 पेंसिल होगी तो इस प्रकार से साधान बोध इसकी इस अवस्ता तक आते आते बिक्सित हो जाती है यह हम लोग बात करें फ्रेंड गुडन खंडी अवस्ता या 9 से 11 अवस्ता की बारे में बात करें जिस से फ्रेक् आती मुवस्ता है वह है हमारा चलिए अगली अंती मुवस्ता हमारी है कि संक्रिया अवस्ता अवस्ता जिसकी आई शिमा 9 से 11 वर्स परी नो से 11 वर्स यह देखिए थोड़ा से इसमें तुटी है यह 11 वर्सी उपर 11 से ऊपर तक के जो आई की बच्चे होते हैं वह इस अव जिसमें क्या आता है जोड़ के बारे में उसको घ्यान हो जाता है घटाने के बारे में उसको घ्यान हो जाता है गुड़े के बारे में उसको घ्यान हो जाता है साथ भाग के संक्रियां के बारे में समझने लगता है साथी साथ अस्थानियमान की जानकारी हो जाती है साथी स मतलब कासकते हैं शिधे सिदे गड़ित की एक बईसिक समझ उसके अंदर आ जाती है जिनमें बईसिक समझ के लिए हम बात करें उसे जोड़का ग्यान हो जाता है उसके घटाने के बारे में जयानकारी हो जाती है वह हुआ थफाइन को समझने लेता है साती साथा अस्थानिमान को समझलेता है तो यह तीन यह चार उंगों से नीज़िपों तरह Türkiye को समझने लेता है इसके साथ उऔर अधार को संख्रियों को निवह शपपर हो जाता है या 5-100 या दो गुड़े 10 या 5500 के बाद्र ङॉद्ध नहीं सब्सक्रेंग से इसने महत्पूरचा जिनके ऑद किया है और संक्रियां मndतर संक्रियां tyre सकता है और संक्रियां इस सैंक्रियां अधार जो है यहीं तक कांटिन्यू करते हैं उसके बार आगे कल हम लोग डिस्ट करेंगे इन सी आइटी के अंसार गड़ित के उद्देश के बारे में तो चलिए इसको पर लिए रिविजन कर लेते हैं इसके बार जो है कि करके चलिए पतinho सबसे पहले हम लोगों नहीं जाना आरबी के बारे में आरबी का वस्था की आईश्रीमा है फेरेंड situat यहीаничला से बारे में इसलिए यह इसलिए भी प्था बातिन से सर्व क्या गिनती की यहांत हो जाता है दो अंक्रों की संख्यारों PanicLeone preciselystep कीमिए disappote इसमें क्या करता है वह विभाजन विभनात्म कवस्था जिसको क्या करता है इसमें वह अस्थानी मान पर विभाजन की प्रक्रिया को अच्छे तरीके समझ देता है कैसे बड़े संख्यां का अस्थानी मान की प्रक्रिया क्या होता है थी थी आइदे की मिलीन की क्लियर समय लेता है और यह पूछा जाता है कि यह तो एक दो या तीन कितनी वस्तुं होंगे तो तरीके से परिपक हो जाता है इसकी आई गयारा वरती उपर की जो आय होती है मतलब समबंदित सामान संक्रिया के बारे मुझको पूरी तरीके से जैंकरिया जिन में जोड़ खताना घुड़ा भाग दस्वल अस्थानी मान अन सभी संक्रियां समलित करती है इनकी सामान जानकारी पर चोंचैन को जाती है इसक्रास फिर기 musical है इसब्सक्राइन मैं येक्षिक करेंगे संब्सक्राइन लिट्रेया अधार अधार पर तो फिलेल एक जो MA सब्सक्रें करते नगर्वावाप थैंग्यों थो